हाँ जी। <clears throat> गुड इवनिंग, क्या हाल चाल? हाँ जी, तो portfolio management का second lecture, total portfolio management का रिवीजन मैंने कहा था कि टोटल तीन पार्ट्स में होके। पहले पार्ट में मॉडर्न पोर्टफोलियो थ्योरी पढ़ा हम लोगों ने, दूसरा पार्ट रहेगा हमारा capital market theory and capital asset pricing model. आज की क्लास में पूरा सीएपीएम चलेगा, ठीक है। और जो तीसरा पार्ट रहेगा उसमें रहेगा arbitrage pricing theory, corner theory और पोर्टफोलियो रीबैलेंसिंग, ठीक। आज का पार्ट, आज का लेक्चर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है सर। आखिर क्या है आज के लेक्चर, सुनो, आ, काम की बात समझना। मॉडर्न पोर्टफोलियो थ्योरी में हमने क्या डिस्कशन किया था सर? मॉडर्न पोर्टफोलियो थ्योरी में हमने ये डिस्कशन किया था कि हम लोगों को एक स्टॉक में पैसा लगाना है कि एक से ज़्यादा स्टॉक्स में पैसा, सर एक से ज़्यादा स्टॉक्स में पैसा लगाना है और टारगेट क्या है? कोरिलेशन परफेक्ट नेगेटिव होना चाहिए। पर ये सवाल ये है कि अगर एक से ज़्यादा स्टॉक में पैसा लगाना है तो दो स्टॉक या तीन स्टॉक या पांच स्टॉक्स की दस स्टॉक्स, कितने स्टॉक्स? तो मॉडर्न पोर्टफोलियो थियरी का कहना है कि जितने ज्यादा से ज्यादा स्टॉक्स में पैसा लगाओगे, ज्यादा से ज्यादा स्टॉक्स में पैसा लगाओगे, आपका रिस्क कम होते जाएगा। ज्यादा से ज्यादा स्टॉक्स, उस मैटर पे हमको बात करना है। हम यहां पढ़ेंगे कि क्या होता है सिस्टमैटिक रिस्क, क्या होता है अनसिस्टमैटिक रिस्क। पर एक टॉपिक था कॉर्नर थ्योरम या मिनिमम वेरिएंस पोर्टफोलियो, उसका इस अटेम्प्ट में क्वेश्चन आया था। और क्योंकि है तो कॉन्सेप्चुअल, पर अगर रट्टा मार के गए होगे तो वो क्वेश्चन हो नहीं सकता था क्योंकि उसमें शॉर्ट सेल था। हाँ, मजे की बात यही है। तो वो कॉर्नर थ्योरम का क्वेश्चन जनरली मैं मॉडर्न पोर्टफोलियो थ्योरी के बाद ही करवा देता हूँ। मैंने एग्जाम ओरिएंटेड बुक्स जो मुझसे आपने लिया होगा ना एग्जाम, उन लोगों को मैंने मॉडर्न पोर्टफोलियो थियोरी के बाद ही कॉर्नर थ्योरम करवा दिया है, पर मैं यहाँ नहीं करवाने जा रहा हूँ। यहाँ प्रॉपर काम करेंगे, मतलब हम बात करेंगे पूरा सीएपीएम के हिसाब से। एक इक्वेशन है सर, ये इक्वेशन क्या बोलती है? इक्वेशन कुछ नहीं बोलती, पर इस इक्वेशन से हमारा कुछ लाइन, कुछ इक्वेशन तैयार होगी, चाहे वो सिक्योरिटी मार्केट लाइन हो या कैपिटल मार्केट लाइन हो या कैरेक्टरिस्टिक लाइन हो या फिर आपका क्रिटिकल लाइन हो जो आप कॉर्नर थ्योरम है, वो सारी लाइन इसी इक्वेशन से होती है। तो एक बार समझ तो ले कि क्या है सर ये, किससे रिलेटेड, कुछ सिंपल इक्वेशन है।
जिसको आप बोलते हैं equation of critical line, equation of critical line. ठीक है सर, क्या करवाया था सर? बिल्कुल। और इक्वेशन क्या है क्रिटिकल लाइन का? एम एक्स प्लस बी या y plus M x. Sir मतलब क्या है? बी प्लस एम एक्स ले लो, बी प्लस एम एक्स। कुछ कुछ चीजें मैं यहाँ सुधारते हुए चल रहा हूँ, तो प्लीज ध्यान दोगे, ठीक है। मैं आपसे सिंपल सा क्वेश्चन पूछ रहा हूँ, भूल जाओ कि आप पोर्टफोलियो पढ़ रहे हो, भूल जाओ। और ये आपको मैंने पढ़ाया था स्टार्टिंग में। मैं कह रहा हूं मान लो एक्स से रिटर्न हो रहा है पंद्रह परसेंट, तो वाई में है बाईस परसेंट, ठीक है, इसमें है अठारह, तो इसमें है अट्ठाईस। It means अगर सर ये तीन परसेंट से बढ़ता है, हाँ, तो ये टोटल मिलाकर कितने परसेंट से बढ़ता है? छह परसेंट से बढ़ता है, डबल। तो अब बताओ ये दो परसेंट से बढ़ा तो यहां क्या आएगा? सिंपल है, बिल्कुल सिंपल, बिल्कुल आराम से काम हो जाएगा कि ये दो परसेंट से बढ़ा तो यहां कितने से बढ़ेगा सर? ये तीन से तो ये से, से डबल, तो सर ये दो से बढ़ा तो ये चार से बढ़ेगा। It mean sir यहाँ सीधी सी बात है थर्टी टू आ जाएगा। यस, पर इसी को हम इक्वेशन के हिसाब से करने की कोशिश करेंगे। और देखो मैंने इक्वेशन क्या लिखा, पहला लिखा बाईस बी फिफ्टीन एम। सर ये क्या है? सर ये है बाईस ट्वेंटी टू, किसका रिटर्न? वाई का, और एक्स का रिटर्न इधर लिखा पंद्रह, कुछ एम लिखा कुछ बी लिखा, बस एक्स की जगह मैंने क्या लिख दिया? पंद्रह लिख दिया। ऐसे ही दूसरी इक्वेशन भी लिखा, सर वाई का कितना है? ट्वेंटी एट, बी को बी, बी क्या चीज है बाद में सोचेंगे, बी, और यहाँ लिखा अठारह एम। क्यों समझा रहा हूं मैं आपको याद दिला, इस इक्वेशन के बिना हमारा पोर्टफोलियो आगे नहीं बढ़ सकता। रट्टा मारना हो तो फिर तो अलग ही बात है, पर आपने पढ़ चुका है ये इक्वेशन। हाँ सर याद है बेटे, जिन्होंने पढ़ा है उन्हीं के काम आएगा, जिन्होंने नहीं पढ़ा वो आगे चलो, ठीक। फिर हम क्या करते थे सर, ये साइमल्टेनियस इक्वेशन को हम कट करते थे, तो बीटा से बीटा कट हो गया, बी से बी, बीटा नहीं हो, बी से बी कट हो गया, तो sir equation m is equal to two आ गया, ठीक है। और हमने m की, कोई भी इक्वेशन में m की वैल्यू लिखा तो ये आ गया माइनस एट, तो अब हमें b मिल गया। यस, इक्वेशन क्या था, b मतलब माइनस एट, m का मतलब टू और x का ये। ये इक्वेशन से हमें क्या पता लग रहा है बेटे, इक्वेशन से एक चीज समझ में आई कि अगर आप x की वैल्यू यहां कुछ भी लिखो तो y की वैल्यू आ जाएगी। सपोज x की वैल्यू कितना लिखा था मैंने 20, तो 20 इंटू टू चालीस, और 40 में से माइनस कर दो आठ, बत्तीस, ठीक है।
It means इसको बोलते equation of y is equal to b plus m x. क्या इक्वेशन है, मैंने समझा के बताया, दो साइमल्टेनियस इक्वेशन से ये इक्वेशन बनता है, ठीक है। इसकी जरूरत आगे पड़ेगी। पोर्टफोलियो में इसका क्या यूज है, तो पोर्टफोलियो में इसका अभी अभी कोई यूज नहीं। हम आगे चले, यस आगे चलो। तो अब स्टार्ट हो रही क्लास, सॉरी बीच में वो समझाना जरूरी था क्योंकि जिन बच्चों ने मुझसे क्लास लिया है उनको ये पता है इक्वेशन, इसी वजह से। ठीक है सर, तो हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं। एक पढ़ा था हमने मॉडर्न पोर्टफोलियो थियरी, अब पढ़ रहे हैं हम लोग capital market theory. Sir capital market theory क्या बोलता है? कैपिटल, ध्यान से समझना मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ, कॉन्सेप्ट में दिक्कत है तो फिर तो बनने से रहा पेपर। कैपिटल मार्केट थियरी ये बोलता है सर कि मॉडर्न पोर्टफोलियो थियरी के हिसाब से आपको एक स्टॉक में पैसा लगाना कि बहुत सारे स्टॉक्स में, बहुत सारे स्टॉक्स में। अगर बहुत सारे स्टॉक्स में पैसा लगाना ही है तो क्यों ना सेंसेक्स में लगा लो। हाँ ना यार, सेंसेक्स में लगाइए ना, दिक्कत क्या आपको? आप बोलते ना रिस्क कट जाएगा, रिस्क कट जाएगा, जितने ज्यादा स्टॉक्स में पैसे लगाते जाओगे रिस्क कम होते जाएगा। तो चलो ना यार, इससे ज्यादा स्टॉक्स तो अब में तो पैसे आप लगा नहीं सकते, इतना पैसा थोड़ी ना है कि एमआरएफ टायर का भी शेयर खरीद रहा है, रिलायंस का भी खरीद रहा है, इतना पैसा तो नहीं है हमारे पास, तो सेंसेक्स ही खरीद लो, इसी में सब है, बात खत्म। इससे ज्यादा डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो नहीं है। तो मॉडर्न पोर्ट मार्कोविट्ज साहब, आप अपना ज्ञान अपने पास रखो। हमें अगर बहुत सारे स्टॉक्स में पैसा लगाना है क्योंकि रिस्क खत्म हो जाता है तो हम सेंसेक्स में लगा लेते हैं। ठीक है सर, यहाँ तक तो सेंसेक्स में पैसे लगाएँगे। सर सेंसेक्स में तो रिस्क है ना, हाँ, और सर सेंसेक्स में रिस्क है, पर हम तो ऐसे स्टॉक को चुन रहे थे जिसमें कम से कम रिस्क हो। आप बोलते सेंसेक्स में, पर सेंसेक्स में तो ज्यादा रिस्क है। हम तो ऐसे स्टॉक को ढूंढ जो बहुत कम हिलता है, जिसमें मूवमेंट बहुत कम है, हम कम रिस्क लेना चाहते हैं। तो बोले ठीक है सेंसेक्स में लगाओ और रिस्क फ्री में पैसा लगा लीजिए, बॉन्ड्स में पैसा लगा लीजिए। बस इन दोनों में इस तरह से पैसा लगाया जाए कि आपको जितना रिस्क लेना है उतना रिस्क ले सकते हो। ये उद्देश्य था कैपिटल मार्केट थियरी। ठीक है सर, मैंने उद्देश्य बताया, आगे चले। यस, तो लिखा every investor wants to invest in most diversified portfolio, hence portfolio hence he should invest in market portfolio that is Sensex या निफ्टी। अब सेंसेक्स या निफ्टी का रिटर्न कैसे निकलेगा? सिंपल है। सेंसेक्स एक साल पहले था पचास हजार पॉइंट्स, अभी हो गया, अभी हो गया फिफ्टी फाइव थाउजेंड पॉइंट्स। तो बताओ कितने परसेंट का रिटर्न है? मार्केट का रिटर्न है दस परसेंट। इसको बोला जाता है आरएम।
ठीक है जी, ठीक। मेन कॉन्सेप्ट पे चलना यार, वैसे तो न, सिर्फ और सिर्फ रटवाना ही है तो मैं कैसे भी रटवा दूँगा, ठीक। चलो एग्जाम्पल से बात करते हैं कि अब हम मार्केट में पैसा लगाने का सोच, सेंसेक्स एक एग्जाम्पल है, आप सेंसेक्स में भी लगा सकते हो, निफ्टी में भी लगा सकते हो। तो सर मार्केट का रिटर्न है पंद्रह परसेंट, ठीक है सर, और मार्केट का स्टैंडर्ड डेविएशन है चार परसेंट। मार्केट में पैसा लगाइए, समस्या नहीं है, लेकिन मार्केट में पैसा लगा रहे हो पंद्रह तो पंद्रह से ऊपर भी हो सकता है, पंद्रह से नीचे भी हो सकता है, ठीक है। और अगर रिस्क फ्री में पैसा लगाना चाहते हो तो लगा सकते हो, पर छह परसेंट का रिटर्न मिलेगा, और रिस्क फ्री का स्टैंडर्ड डेविएशन जीरो है, हम भी जानते हैं, ठीक है। तो हमने कहा चलो हम रिस्क, रिस्क एवर्स इन्वेस्टर, मतलब ऐसा एक इन्वेस्टर है जो रिस्क नहीं लेना चाहता, वो सेंसेक्स में लगाएगा पैसा, ऐसा नहीं पर पूरा की पूरा नहीं लगाना चाहता, इसको बोलते हैं रिस्क एवर्स, ठीक है सर। तो उसने दस हजार रुपए जो है, सॉरी एक लाख रुपए, एक लाख रुपए ठीक करते हुए जाना, बहुत सारी मिस्टेक है इसमें। मैं ना एक काम करता हूँ और एक काम, क्योंकि टाइपिंग में मिस्टेक हो जाती है, मेरे किसी बच्चे का हैंड रिटन नोट्स कॉपी, उसका भी पूरा की पूरा उन्होंने सॉल्व कर रखा है मेरे ही प्रेजेंटेशन से, और सेम क्वेश्चन है और सेम सॉल्यूशंस रहेंगे, तो उसका भी हैंड रिटन नोट्स, अ, डिस्क्रिप्शन में डाल देता हूँ, पोर्टफोलियो का स्पेशली पूरी क्लास का, जरूरत पड़ेगी तो काम आ जाएगा आपका। यही रहेगा हालाँकि, पर इसमें मिसप्रिंट है थोड़ा सा, इसी वजह से कहीं आप कंफ्यूज ना हो जाओ। चलो भाई, तो एक लाख रुपए इन्वेस्टमेंट करना है। एक लाख में से हमने सोचा क्यों ना मार्केट में कितना लगाए, सिर्फ सत्तर हजार, और बचा हुआ तीस हजार किसमें लगाए, अ, सर रिस्क फ्री पे लगाए। तो बताओ ये हम रिटर्न कितना कमाएँगे, एक्सपेक्ट रिटर्न पोर्टफोलियो। अब मेरा पोर्टफोलियो कभी भी, पोर्टफोलियो कभी भी क्या नहीं है, मेरा पोर्टफोलियो अलग-अलग स्टॉक्स पे नहीं है, किस पर है सर, हमारा जो पोर्टफोलियो है वो मार्केट पे है और रिस्क फ्री पे है, ठीक है। तो कितना कितना लगा, वेट दिख रहा है, इधर कितना है पॉइंट सेवन और इधर कितना है पॉइंट थ्री, तो पंद्रह इंटू पॉइंट सेवन और सिक्स इंटू पॉइंट कितना आ गया थर्टीन पॉइंट थ्री परसेंट। और स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ पोर्टफोलियो कैसे निकलेगा sir, standard deviation of market into weight of market plus standard deviation of risk free, जो कि जीरो होता है, तो इधर लिखने का मतलब ही नहीं है। तो standard deviation of market into weight of market कितना आ गया है टू पॉइंट एट परसेंट, यहाँ तक ठीक है। It means एक फॉर्मूला हमारे काम का है, अगर हम दो ऐसी जगह पैसा लगा रहे हो, एक मार्केट में और एक रिस्क फ्री में, तो स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ पोर्टफोलियो का फॉर्मूला याद रखना, standard deviation of market into weight of market, ये याद रखने वाली चीज है इसमें।
ठीक है, कुछ होते हैं रिस्क लवर। रिस्क लवर कौन होते हैं सर? जो रिस्क लेना चाहते हैं, बोलते हैं एक लाख रुपया है क्या हमारे पास? यस, तो बोले वो रखो एक लाख रुपए, वो तो लगाना ही है मार्केट में, साथ में रिस्क फ्री में मत लगाइए, वहाँ से भी पैसे उठाइए और वो भी लगा दीजिए, डबल जो होगा देखा जाएगा। It means जब हमको पंद्रह परसेंट की कमाई हो रही है ना, तो पूरा लगाओ अपना, और मार्केट रिस्क फ्री का भी उठाओ और वो भी लगा दो। चार परसेंट पे उठाइए, पंद्रह सॉरी छह पे उठाइए, फिफ्टीन पे लगाइए, और क्या चाहिए, रिस्क लेने को तैयार है। तो देखिए हमारा खुद ये इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है, काम आने वाला है, प्लीज ध्यान दोगे, सुनोगे ध्यान से। हमारा पैसा कितना लग रहा है? हमारा पैसा सर एक लाख है, हमारा पैसा, ठीक है। और हमने बोरो, बोरो है ये, बोरो किया कितना? तीस हजार। तो टोटल हमारा कितना जमा हो गया सर? टोटल हो गया हमारा एक लाख तीस हजार रुपए जमा, ठीक है। और इस एक लाख तीस हजार को हमने मार्केट में लगा दिया, कितने परसेंट पे? पंद्रह परसेंट पे। तो बताओ एक लाख तीस हजार पे हम कितना कमाएँगे? एक लाख तीस हजार का सर पंद्रह परसेंट कमाएँगे, उन्नीस हजार पांच सौ। पर इस तीस हजार पर हमें छह परसेंट देना भी तो पड़ेगा। हाँ सर, तो हम क्या करते थे, एक लाख तीस हजार इंटू पंद्रह, पंद्रह परसेंट कमाएँगे, लेकिन तीस हजार पे हमें कितना देना पड़ेगा? छह। तो जितना बचा वो तो हमारा बचा ना, और वो हमने एक्योर एग्जैक्टली एक लाख पे कमाया। ये मैं डिस्कस कर चुका हूं। एक लाख तीस हजार पे पंद्रह माइनस तीस हजार इंटू छह दे दिया, बचा हुआ वो तो हमारा हुआ, वो हमने एक लाख पे कमाया, क्योंकि हमारा सर हमने तो तीस पे भी बेटे वो तो दे दिया ना मैंने, ठीक। तो टोटल कमाई कितने की हुई? सेवनटीन पॉइंट सेवन परसेंट की, ठीक है सर। अच्छा, इसको हम वेट के से भी कर सकते हैं, weight of market, weight of R F. It means weight of market कैसे निकालते हैं? तो मार्केट में कितना पैसा लगा रहा है? एक लाख तीस हजार, और खुद का पैसा कितना है? एक लाख। तो बोलो कितना आ गया? वेट ऑफ मार्केट आ गया वन पॉइंट थ्री जीरो। क्या वेट वन से ज्यादा हो सकता है? हो सकता है, हो सकता है, करवाया। अच्छा, वेट ऑफ आर एफ कैसे निकालोगे सर? हमने उठाया पैसा तो माइनस तीस हजार, और नीचे हमेशा ऑन फंड रहेगा, डिवाइडेड बाय एक लाख, तो वेट कितना आ गया आर एफ का? पॉइंट थ्री जीरो। तो fifteen into one point three, six into minus point three, answer उतना ही आना है, सेवनटीन पॉइंट सेवन परसेंट। ठीक है, इसमें क्या सीखने वाली चीज थी, इसमें याद रखने वाली बात एक ही थी कि, कि आपको वेट वन से ज्यादा आता है, वेट नेगेटिव भी आता है। इस बार का कॉर्नर थ्योरम में वेट नेगेटिव आ गया तो बच्चों के होश उड़ गए थे कि वेट नहीं यार, ये तो बेसिक क्लासेस है कि वेट नेगेटिव कैसे आता है, वेट नेगेटिव भी आता है, ठीक है। और स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ मार्केट कितना है, standard deviation of market into standard deviation of portfolio कैसे निकालते हैं, standard deviation of market into weight of market. तो आंसर कितना आ गया, 5.2%। तो इन सब एग्जाम्पल्स में जो मैंने अभी एग्जाम्पल्स करवाए, इसमें सीखने वाला क्या था? सीखने वाली चीज ये थी कि पैसा अगर मार्केट और आरएफ पे लगाते हैं तो स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ पोर्टफोलियो कैसे निकलते, एक पॉइंट ये। दूसरा सीखने वाला था कि वेट वन से ज्यादा भी आ सकता है और वेट माइनस में भी आ सकता है, ठीक है, ठीक है सर। तो इक्वेशन बना, इसको ठीक कर लेना है, इक्वेशन ऑफ सीएपीएम, ठीक है। हालाँकि यहाँ इक्वेशन ऑफ सीएपीएम के अलावा यहाँ मैं एक इक्वेशन भी बना सकता था, equation of capital market line. अगर मैं ग्राफ व्राफ बनाने की कोशिश करूं, वो मैं आपको करवाया हूं, ग्राफ बनाने के लिए आता है क्या सर? नहीं आता है। जब नहीं आता तो हम क्यों मेहनत करें। हालाँकि मैंने आपको ढंग से समझा रखा है कैपिटल मार्केट लाइन का कि सर इधर स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ मार्केट होता है, इधर आरएफ होता है, इधर एक्सपेक्ट रिटर्न होता है, और उसका मैंने आपको ग्राफ व्राफ बनाकर डिटेल में समझाया भी हूँ, ठीक है। एग्जाम में आता नहीं है तो उस मैटर उसका कोई क्वेश्चन भी नहीं है, तो हम लोग आगे बढ़ रहे स्पीड से, नहीं तो इसी में टाइम निकल जाएगा। अब बात आती है सीएपीएम, कैपिटल एसेट प्राइसिंग, ये इंपॉर्टेंट है। सीएपीएम, सीएपीएम पिक्चर में आया क्यों? अब, अब सुनना यार, मॉडर्न पोर्टफोलियो थियरी क्या बोलता था कि सर अलग अलग स्टॉक्स में पैसा लगाना है, ठीक है, और कोशिश ये करना कि उनका आपस में कोरिलेशन क्या होना चाहिए, नेगेटिव। हमने कहा ठीक है भाई, अलग अलग स्टॉक में पैसा लगाते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और हमने अलग अलग स्टॉक्स में, मैंने कहा दिक्कत क्या है वैसे अलग अलग? बोले यार अगर मार्कोविट्ज समझा रहा है कि सर ऐसा है कि अगर अलग अलग स्टॉक्स में पैसा लगाने का उद्देश्य एक तो कोरिलेशन वाला कॉन्सेप्ट है, और दूसरा जितना डाइवर्सिफाई करोगे उतना अच्छा है, क्योंकि अगर आपने एक जगह पैसा लगाया और वो डूब गया तो अगर आप दो तीन जगह पैसा लगाओगे तो एक जगह डूबेगा, बाकी दो जगह तो बचा लोगे, इसलिए डाइवर्सिफिकेशन जरूरी है। हमने कहा ठीक है। फिर हमने कहा अच्छा एक बात बताओ भाई, हमने मान लो लगा लिए दो तीन चार स्टॉक्स में पैसे लगा लिए, आपने बोला हमने चार स्टॉक्स में पैसा लगा लिया, डाइवर्सिफाई कर लिया, पर यार मार्केट क्रैश हो गया, कोविड आया था, कोविड आया तो पूरा मार्केट डाउन हो गया, पूरा मार्केट डाउन हुआ तो भैया चार में लगाओ चाहे दस में लगाओ, आप तो बर्बाद। क्या उससे बच सकते हो क्या? सवाल बस इतना, क्या उसको मैनेज कर सकते हो? और सीएपीएम बोलता है हाँ जी उसको भी मैनेज किया जा सकता है, उसका नाम था बीटा मैनेजमेंट। ठीक है सर, तो मा, मार्कोविट्ज ने जो बोला उसमें क्या प्रॉब्लम थी मेन मैंने बताया। It means sir Markowitz के हिसाब से रिस्क को कम कर सकते हैं कि हाँ, पर उस रिस्क को कम करते उस रिस्क का नाम है अनसिस्टमैटिक रिस्क। अच्छा ये बात है, हाँ जी, अनसिस्टमैटिक रिस्क का मतलब होता है कंपनी स्पेसिफिक रिस्क। अगर एक कंपनी में कोई प्रॉब्लम आई तो एक ही में आएगी, तीन में थोड़ी ना आएगी। अगर किसी कंपनी में कोई बैंकरप्ट हो गई तो एक कंपनी होगी, तीन कंपनी थोड़ी ना होगी, इसलिए मैंने चार जगह पैसा लगाया। कौन बोला? मार्कोविट्ज। ठीक है, सीएपीएम क्या बोलता? सीएमपीए बोलता ठीक है भाई आपने अनसिस्टमैटिक रिस्क तो खत्म कर दिया, लेकिन अगर मार्केट क्रैश हुआ तो पूरा की पूरा स्टॉक, चारों स्टॉक नीचे जाएगा, वो रिस्क है सिस्टमैटिक रिस्क। ठीक है, अच्छा सर, तो दो टाइप के रिस्क है, सिस्टमैटिक, अनसिस्टमैटिक। और अनसिस्टमैटिक रिस्क को तो आप डाइवर्सिफाई करके बच सकते हो, पर सिस्टमैटिक रिस्क को कैसे मैनेज किया जाएगा सीएपीएम बोलता है कि वो हम बताएँगे। ठीक है सर, तो चले आगे। यस, तो सीएपीएम का इक्वेशन क्या था, बचपन में पढ़ा है और मैंने डिटेल में कॉन्सेप्ट्स में इक्वेशन की बात करूँगा। तो उन्होंने इक्वेशन बताया है सीएपीएम का इक्वेशन कि R F plus beta R M minus R F, और इसको क्या बोला जाता है, इसको बोला जाता है रिस्क प्रीमियम। ये यहाँ भी पढ़ना है, ये सिक्योरिटी वैल्यूएशन में भी पढ़ना है, ये हर जगह पढ़ना है। ठीक है सर, इक्वेशन क्या बोलती है? इक्वेशन कुछ नहीं बोलती, बोले अगर आप जो भी स्टॉक में पैसा लगाते हो, जिस भी स्टॉक में पैसा लगाते हो, तो आपको कितना रिटर्न चाहिए। तो बोले हम, हमें रिक्वायर रेट ऑफ रिटर्न, हमें कितना चाहिए, हमें इतना चाहिए कि भाई हमें रिस्क फ्री का तो हमको मिलना ही चाहिए, रिस्क फ्री का हमको मिलना ही चाहिए, प्लस क्योंकि मैं इक्विटी में पैसा लगा रहा हूं, रिस्क फ्री में तो रिस्क नहीं है, पर इक्विटी में पैसा लगा रहा हूं, शेयर मार्केट में पैसा लगा रहा हूं, तो मुझे डिफरेंस भी तो चाहिए, मुझे डिफरेंस चाहिए, डिफरेंस। अच्छा सर, यस, जिसको बोलते हैं मार्केट रिस्क प्रीमियम। और अगर आपकी कंपनी का बीटा और भी ज्यादा है, मार्केट से भी ज्यादा फ्लक्चुएट होता है आपके यहाँ, तो उससे जितना रिस्क प्रीमियम है उसका अगर ये मार्केट से ज्यादा है तो 1.2 या 1. वो भी चाहिए मुझे। ठीक है, it mean CAPM का इक्वेशन ये है। बाकी बहुत सारा डिटेल में मैंने डिस्कस किया हूं आपके साथ। चले आगे। यस, मान लो यील्ड ऑन टी बिल है 5%, इसको बोला जाता है आर एफ।
आर एफ है पाँच परसेंट, मार्केट रिस्क प्रीमियम मतलब R M minus R F है बारह और बीटा दिया है वन पॉइंट टू। तो सर हमें कितना चाहिए? जो रिस्क प्रीमियम है उससे 1.2। सर बीटा मतलब क्या होता है? बीटा मतलब मैं क्या होता है वो समझा दूँगा। बीटा मतलब मार्केट में जितना फ्लक्चुएशन होता है, मार्केट में फ्लक्चुएशन कितना होता है, मान लो दस परसेंट, तो जिस स्टॉक में पैसा लगा रहा हूँ उसमें बारह परसेंट का फ्लक्चुएशन होता है। मार्केट की अपेक्षा दस परसेंट की अपेक्षा बारह परसेंट मतलब वन पॉइंट टू। तो मुझे भी रिस्क प्रीमियम से वन पॉइंट टू टाइम्स ज्यादा चाहिए। It means मुझे पाँच तो चाहिए ही चाहिए और साथ में ये भी चाहिए। तो मुझे total required rate of return कितना आ जाएगा? नाइनटीन पॉइंट फोर परसेंट। ठीक है, रिवीजन को रिवीजन की तरह पढ़ा सकता हूँ यार, मैं यहाँ मजबूर हूँ, है ना, मैं बहुत ज्यादा कॉन्सेप्ट में नहीं जा सकता। चलो देखते हैं एग्जाम्पल। आर एफ दिया है, आर एम दिया है, बीटा दिया है, ई आर दिया है, निकल जाएगा। ये R M minus R F risk premium में जाएगा फोर, और क्योंकि बीटा, मार्केट का बीटा क्या होता है वन, मार्केट का बीटा वन, तो उससे भी ज्यादा फ्लक्चुएशन है, तो हमें रिस्क प्रीमियम का वन पॉइंट टू चाहिए और सिक्स तो चाहिए चाहिए, तो रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न कितना जाएगा टेन पॉइंट एट परसेंट। ठीक है, अब सवाल ये है, पहले नंबर पे हमने सी ए पी एम में क्या पढ़ा, इक्वेशन, और इक्वेशन क्या है, R F plus beta R M minus R F, बात खत्म। अब दूसरे नंबर पे क्या करना है, कैलकुलेशन ऑफ बीटा, ये इंपॉर्टेंट है, इससे क्वेश्चन आ जाता है कैलकुलेशन ऑफ बीटा। और बीटा निकालने के बड़े सारे फॉर्मूले हैं, सारे ही फॉर्मूले मैं यहाँ समझाने वाला हूँ, पर पहले एक बात समझो। मैं कह रहा हूँ अगर मार्केट में दस परसेंट का फ्लक्चुएशन होता, मार्केट का मतलब सेंसेक्स, सेंसेक्स में दस परसेंट का फ्लक्चुएशन होता है, तो जिस स्टॉक की मैं बात कर रहा हूं उसमें पंद्रह परसेंट का फ्लक्चुएशन होता है। ये दस, ये पंद्रह, ये दस से गिरा, ये पंद्रह से गिरा, मतलब मार्केट की अपेक्षा कितना times, one point five times. This is beta. अच्छा सर ये तो बड़ा आसान है। हाँ आसान था, तो बीटा रिलेशनशिप बताता है, ये सब कहानी किससे रखोगे, कैलकुलेशन। अगर सिर्फ दो ईयर्स का रिटर्न दिया हुआ है, फ्लक्चुएशन दिया दो साल का, कि यार स्टॉक का एग्जांपल समझो, स्टॉक का दस परसेंट से पंद्रह हुआ, मार्केट का बारह से चौदह हुआ। It means market कितने परसेंट से बढ़ा, दो परसेंट से, तो ये कितने परसेंट से बढ़ा, पांच परसेंट से, तो five divided by two, five divided by two, answer आ जाएगा टू पॉइंट फाइव।
तो बीटा कितना हो गया? 2.5। बीटा है 2.5, इसका मीनिंग, इसका मीनिंग सर मार्केट एक परसेंट से तो स्टॉक 2.5 परसेंट से, ठीक है, मार्केट की अपेक्षा ज्यादा फ्लक्चुएशन है। लेकिन ये बीटा कब चल सकता है सर? इस ये बीटा तभी हो सकता है जब आपको सिर्फ दो ही साल का रिटर्न दिया हो तब। लेकिन जहाँ दो साल से ज्यादा का रिटर्न दे रखा है तो फिर बीटा निकालने के लिए आपको रिग्रेशन एनालिसिस की जरूरत पड़ेगी, और जिसकी जरूरत पड़ेगी उससे बोला जाता है लिस्ट स्क्वायर मेथड। सर ये क्या होता है, कैसे कैलकुलेशन होता है? मैंने कहा ना बहुत ज्यादा मैथ्स में नहीं जाऊँगा क्योंकि रिवीजन चल रहा है। तो कैसे निकाला जाता है? अगर दो साल के स्टॉक का रिटर्न दिया है तो बीटा निकालने का सिंपल सा formula, change in stock return divided by change in market return. अगर दो साल से ज्यादा का रिटर्न दिया है तो बीटा निकालने का फॉर्मूला, आप ध्यान से समझना, मैं याद दिला रहा हूं, बीटा रटवा रहा हूं, रटवा रहा हूं, ठीक। सुनो सुनो, नीचे किसका चेंज? सर नीचे होता था चेंज इन मार्केट रिटर्न, और चेंज मतलब फ्लक्चुएशन, मतलब यहाँ स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ मार्केट लिख सकते हैं। हाँ वही तो है चेंज इन मार्केट, और ऊपर चेंज इन स्टॉक, स्टॉक को एक्स लिख सकता हूँ मैं। Change in market, change in stock divided by change in market, yes. बस यहाँ मल्टीप्लाई किससे करना पड़ेगा, कोरिलेशन किसके साथ, एक्स और मार्केट, ठीक है। तो ये मेन फॉर्मूला है, ये भी दो ही फॉर्मूले याद रखोगे तो भी चल जाएगा। अगर दो साल का रिटर्न दिया है ऐसे तो वही change in stock return, change in stock return, change in market return. अगर दो से ज्यादा साल का दिया तो change in stock return, change in market return, और साथ में कोरिलेशन का आपको यूज करना होगा, ठीक है, ठीक है। और भी फॉर्मूले है सर, है, पर एक काम करते ना, क्वेश्चन के साथ में करते हैं। तो ये क्वेश्चन पढ़े पढ़ते सर, एग्जाम्पल ईयर्स दिया है one two three four five, X, X का मतलब हो गया सर स्टॉक, और ये क्या हो गया मार्केट, स्टॉक और मार्केट।
अब देखो क्या दिया, दस, बारह, पंद्रह, माइनस दो और तीन, और मार्केट का रिटर्न दिया हुआ। अब यहाँ चेंज वाला कैसे फॉर्मूला लगाओगे? यहाँ तो दिक्कत है, ये दो से बढ़ा तो ये तीन से बढ़ा, तो फिर कैसे करोगे, इसका एवरेज करने में दिक्कत है। तो इसके लिए ना रिग्रेशन एनालिसिस किया जाता है, हमें मतलब नहीं है रिग्रेशन एनालिसिस से, हम सिंपल सा हमारा फॉर्मूला है। क्या दो से ज्यादा स्टॉक दिया है? यस, तो फॉर्मूला है हमारा standard deviation of X, standard deviation of market into correlation X और मार्केट। पर सवाल यह है, इसके लिए हमको सब निकालना पड़ेगा। क्या निकालना होगा? स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना पड़ेगा। क्या निकालना होगा? कोरिलेशन निकालना होगा। तो सर हमने जो मॉडर्न पोर्टफोलियो थियरी में हाँ जो टेबल बनाया था, वो टेबल क्या हमको फिर से बनाना होगा? हाँ जी, उसके बिना हो ही नहीं सकता। तो चलो काम करें। हमने x लिखा, टोटल मारा और x बार आया 7.6। हालाँकि हमें x बार की जरूरत नहीं है, हमें चाहिए स्टैंडर्ड डेविएशन, पर x बार के बिना हो नहीं सकता। फिर x माइनस एक्स बार किया, ये x और ये x बार, तो ये आया। फिर इसको स्क्वायर रूट किया तो 193.2 आया, और फिर आया 6.21 कर लेना इसको, स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ x आ गया, स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ x आया 6.21। ऐसे ही स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ मार्केट भी निकालोगे, ऐसे ही स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ मार्केट, और स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ मार्केट ये टोटल आया 364, और इसको किया तो ये आ गया 8.54%, 8.54%। कोई दिक्कत है क्या? नहीं सर। अब हमें कोरिलेशन चाहिए, और कोरिलेशन के लिए क्या लगेगा? कोवेरियंस। तो हमने कोवेरियंस भी निकाला और वो आ गया माइनस टू पॉइंट सेवन टू। और कोरिलेशन कैसे निकालते थे सर? कोवेरियंस को डिवाइड करते थे standard deviation of X into standard deviation of Y. Yes, तो वही हमने किया। हमें ये आ गया covariance, standard deviation of X और स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ वाई। 8.54% है, ये गलत निकला था शायद, ये वाला 8.54, यहाँ 8.54 लेना, ठीक। तो सर ये आ गया हमारा कोरिलेशन नेगेटिव। अब हमें क्या चाहिए? क्या हमारे पास स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ एक्स है? है सर। क्या स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ मार्केट है? Yes. Standard deviation of X भी है, किधर है X? Standard deviation of X भी है, स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ मार्केट भी है, और इसके अलावा कोरिलेशन भी है। तो क्या बीटा निकल जाएगा? Yes, 6.21, this is standard deviation of X, standard deviation of market और कोरिलेशन एक्स और मार्केट। तो आंसर आ गया बीटा का, और बीटा का आंसर आ गया minus point zero three zero three seven.
बच्चों का ना बहुत सारा डाउट्स भी आया था। डाउट्स ये था कि सर बीटा नेगेटिव हो सकता है, बीटा नेगेटिव क्यों नहीं हो सकता? बीटा नेगेटिव का मतलब क्या है? सेंसेक्स बढ़ता है, सेंसेक्स बढ़ता है, मार्केट बढ़ता है तो हमारा तो उल्टा ही चलता है, हमारा गिरता है। It means हमारे स्टॉक का रिटर्न डाउन होगा, सेंसेक्स का बढ़ेगा तो हमारे स्टॉक का रिटर्न डाउन होगा, बीटा नेगेटिव हो सकता है। ठीक है, बीटा निकालने का एक तो ये फॉर्मूला हो गया, ठीक है सर, और एक फॉर्मूला है, और वो फॉर्मूला क्या है सुनो। अब सुनना दे बेटे, ये, ये डेरिवेशन है, जरा ध्यान से देखना मैंने कैसे करवाया। मैंने कहा ये है main formula, standard deviation of x into standard deviation of y into correlation divided by standard deviation of market into correlation of x और मार्केट। और कोरिलेशन का क्या फॉर्मूला है सर? कोवेरियंस एक्स और market divided by standard deviation of x into standard deviation of market. ये किसका फॉर्मूला है सर? ये तो कोरिलेशन का फॉर्मूला है। कुछ कट सकता है क्या? डेरिवेशन करवाने का मन नहीं है पर जरूरत है। हाँ सर कट जाएगा ना, बोलो क्या कटेगा सर? एक्स एक्स कट जाएगा। तो फॉर्मूला क्या बना सर? फॉर्मूला बना कोवेरियंस एक्स और market divided by standard deviation of market square, इसको बोलते हैं वेरिएंस ऑफ मार्केट। तो अभी तक बीटा निकालने के मैंने आपको कितने फॉर्मूले बता दिया। पहला चेंज वाला, दूसरा ये वाला, तीसरा कोवेरियंस वाला। आंसर एक ही आएगा सबसे। ठीक है सर, बात हो गई। और एक फॉर्मूला लास्ट, चार फॉर्मूले हैं, चारों से आंसर एक ही आना है सर, चारों से। पर पहला वाला तो चल ही नहीं सकता, दो साल का रिटर्न दिया तभी चलेगा। और सर और कौन सा फॉर्मूला है इसके अलावा? और एक फॉर्मूला है, ठीक है। अब सुनो क्या फॉर्मूला है, ये दिख रहा है ये वाला फॉर्मूला, इसको मैंने कहीं कहीं ठीक करवाया है। ये एम बार और ये माइनस टू नहीं, ये स्क्वायर है। ये वाला फॉर्मूला अभी अभी इंस्टीट्यूट ने डालना स्टार्ट किया है। सर ये कहता क्या है, ये दिक्कत है। ये, ये इसको बेटे मैं पूरी तरह से डेरिवेशन पे नहीं जा रहा हूं, पर अगर आपको ये पता है तो ये भी पता है, फिर बहुत ज्यादा मुश्किल नहीं होगी, दोनों बात एक ही है। कोवेरियंस एक्स एम कैसे आता है सर? कोवेरियंस एक्स एम ऐसे आ गया, ये है sir covariance x minus x bar और एम माइनस एम बार, और इन सबको जोड़ दिया और उसको डिवाइड किससे कर दिया? फाइव से। यही होता है ना यार।
इन सबको जोड़ दिया और डिवाइडेड बाय फाइव से कर दिया। मैं डिवाइडेड बाय फाइव से अभी करना ही नहीं चाहता। तो सर इन सबको जोड़ना ही है, हाँ, लेकिन अब देखो it means मैं ये कह रहा हूँ ऊपर वाला पार्ट निकाल रहा हूं मैं, मैं निकालने की कोशिश कर रहा हूँ कोवेरियंस एक्स वाई, और एक रफली बता रहा हूँ, एग्जैक्टली नहीं आएगा क्योंकि डेरिवेशन किसी और तरीके से, पर आपको थोड़ा बहुत याद हो जाएगा। तो सर कैसे निकाले, तो मैं कहता हूँ सबसे पहले x माइनस एक्स बार करते हैं। यस, तो एक काम करते हैं सर, x का टोटल कर लेते हैं ना यार, x x x x x x x पूरा के पूरा। यस सर, फिर डिवाइडेड बाय फाइव नहीं करते हम, हम डिवाइडेड बाय इसमें और इसमें डिवाइडेड बाय फाइव यहाँ भी करना पड़ेगा, डिवाइडेड बाय फाइव यहाँ, मैं डिवाइडेड वाले को हटा रहा हूँ, तो ठीक है ना सर। हमने पूरा x को जोड़ लिया, किधर है x, ये x, sir सबको जोड़ा तो मैंने समेशन ऑफ x लिखा। मैं कह रहा हूं x माइनस एक्स बार और m माइनस एम बार की जगह मैं x और m को अलग कर लेता हूं और माइनस एक्स बार और m बार को अलग कर देता हूं। इसका समेशन और इसका भी समेशन कर लेता हूं, टेंशन ही खत्म है ना यार, एक ही तो बात है। अच्छा तो अल्टीमेटली कोवेरियंस ही तो वो, हाँ कोवेरियंस ही तो x और m, तो x को जोड़ लिया और m को जोड़ लिया, दोनों को मल्टीप्लाई, x और m को मल्टीप्लाई करके यहाँ कर दिया, ठीक है सर। और सर x बार और m बार को कैसे जोड़ोगे? X बार का मतलब एवरेज, एवरेज कितना है 7.6, तो पहले 7.6, फिर दूसरे बार भी 7.6, फिर तीसरे बार भी, तो इसको जोड़ने की अपेक्षा सर पांच से मल्टीप्लाई कर लो ना। हाँ तो पांच लिखा यहाँ n और x बार और m बार को पांच से, क्योंकि सबकी सब तो एवरेज ही है, एवरेज को कैसे जोड़ोगे यार, पांच से मल्टीप्लाई कर दो। ठीक है सर, तो ये आप रफली याद करवाने की कोशिश कर रहा हूं। यस सर, करवा क्यों रहे, हमें किससे करना वो मैं लास्ट में बता दूंगा, ठीक है। और m माइनस एम बार, तो m माइनस एम बार मैंने कैसे किया होगा, समेशन ऑफ m square किया होगा, मतलब मुझे क्या करना था, मुझे करना था ये वाला पार्ट, दिख रहा है, ये वाला पार्ट करना था ना यार, तो वही मैंने कर रहा हूं। यहाँ m square कर दिया, m, m हर बार अलग अलग रहेगा और m बार हर बार एक जैसा रहेगा, इसलिए n इंटू एन कर दिया और स्क्वायर कर दिया, ठीक है सर। इस पे भी क्वेश्चन कर लेंगे। सब सबसे पहली बात, बीटा निकालने के टोटल मिलाकर कितने फॉर्मूले हैं, चार। चेंज वाला, दूसरा स्टैंडर्डाइजेशन वाला, तीसरा कोवेरियंस वाला और चौथा ये बेकार वाला। सर तो कौन सा फॉर्मूला जो आपके मन में आता वो लगाओ। सर इंस्टीट्यूट नंबर देगा क्या? हाँ देगा।
बहुत सारे क्वेश्चन में अभी अभी एक दो क्वेश्चन में ये वाले फॉर्मूला लगे हुए और बच्चे बोलते सर हम तो ये वाला फॉर्मूला सीखे थे, इस पे हमको नंबर अगर हमने ये नहीं लिखा, भाई कोई फर्क नहीं पड़ता, आंसर एक ही आएगा। ठीक है, तो ये अगर मैं अभी यहाँ करवा भी रहा हूँ तो बेकार की बात है, पर फिर भी है तो कर लेते हैं। ठीक है, उस पर मैंने एक एग्जाम्पल भी उठाया था कि कैसे करना है करके। ठीक है, देख लो एक बार, हो सकता है काम आ जाए। तो यार एक्स लिखा है, कितना लिखा है सर? दस बारह पंद्रह माइनस दो, तो ये टोटल हो गया, एक्स बार आ गया सेवन पॉइंट सिक्स जीरो। ऐसी एम बार आ गया, ऐसे एक्स इंटू एम, एक्स और एम को मल्टीप्लाई किया और यहाँ टोटल कर दिया, और एम का स्क्वायर, एम कहाँ एम, ये मार्केट और इसको स्क्वायर करके टोटल कर लिया। ठीक है, ठीक है सर। अब स्टार्ट करें हमारे फॉर्मूले। फॉर्मूले में summation of X M, X M, X को मार्केट के साथ मल्टीप्लाई करके समेशन, तो यहाँ आ गया 298। फिर n into X bar into M bar, N का मतलब number of year, X bar into M bar, ये कर लिया। फिर क्या है, एम स्क्वायर, ठीक है सर, और फिर n into M square, answer उतना ही आएगा, वही पिछला वाला एग्जांपल है point zero three seven. But इसमें देखोगे तो बहुत ज्यादा समय लगा है और इसमें देखो तो दो मिनट में काम हो गया। आप देख लो कि आपको कैसे करना है। ये शॉर्टकट है सर, सर ये तो लॉन्ग कट है, लॉन्ग कट नहीं है, शॉर्टकट है। मैं इस पे टाइम बर्बाद नहीं करूंगा। ये वाला एग्जाम्पल आपके काम का नहीं है, ये on the basis of probability मैंने बच्चों से प्रैक्टिस करवाया था, तो बच्चे लोगों ने प्रैक्टिस किया था, आपको जरूरत नहीं है। हमको बीटा निकालना आने लगा। पूरी पिक्चर क्या है, पूरी पिक्चर ये समझ में आई कि बीटा निकालने के दो फॉर्मूले बेसिकली, बस दो ही याद रखना। एक दो साल का रिटर्न दिया तो चेंज वाला, अगर दो से ज्यादा साल का रिटर्न दिया है तो स्टैंडर्ड डेविएशन वाला, standard deviation of X divided by standard deviation of market into correlation X और मार्केट, खत्म कहानी। आओ क्वेश्चन बनाए, अच्छा क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर इलेवन। देखा क्या लिखा हुआ है, लिखा है the rates of return on the security of company X and portfolio, और यहाँ दस साल का दिया है और एक्स दिया है और मार्केट दिया है। सबसे पहले बीटा निकालना और फिर कैरेक्टरिस्टिक लाइन निकालना फॉर सिक्योरिटी एक्स।
तो चलो बीटा निकाला होगा उन्होंने, ईयर लिखा, एक्स लिखा, x minus x bar square, फिर वाई के, वाई का मतलब मार्केट, ठीक है, ये काम की चीज नहीं है। और बीटा निकल गया, बीटा का फॉर्मूला लगा दिया होगा 0.505, ये आप कर लोगे, प्रैक्टिस कर लेना इसकी, ठीक है। बीटा निकल गया 0.505। अब यार इस बात है कि कैरेक्टरिस्टिक लाइन निकालना है, सर ये होती क्या है, बस यही तो अब आपको क्रिटिकल लाइन का यूज करना पड़ेगा। मैंने क्रिटिकल लाइन का इक्वेशन बताया था, y is equal to b plus m x. ऐसी कैरेक्टरिस्टिक लाइन का फॉर्मूला हो गया y is equal to alpha plus beta R M. It means वो क्या कहना चाहता है, बोले आर एम में कितना चेंज होगा, आर एम में अगर चेंज होगा तो स्टॉक में भी तो चेंज होगा, तो बताओ आर एम अगर बढ़ता है तो स्टॉक का रिटर्न कितना आएगा, ये पूछ रहा। तो ठीक है सर, तो सर ये क्या है, अभी मैं बहुत ज्यादा डिटेल इसमें लगा नहीं सकता, तो सर करने वाले क्या हो, अल्फा प्लस बीटा एक्स। अब सुनो ध्यान से, वाई का मतलब क्या है सर, वाई का मतलब यहां, अब सुनना, वाई का मतलब यहां क्या हो गया, वाई का मतलब होता है सिक्योरिटी का रिटर्न, क्योंकि सुनो ऐसा कुछ बनता है, या एक्स मतलब यहाँ मार्केट लिखा जाता है और वाई एक्सिस पे क्या लिखा जाता है, सिक्योरिटी का रिटर्न। इसलिए यहाँ अब वाई का मतलब यहाँ गड़बड़ मत समझना, वाई का मतलब मार्केट नहीं होता, वाई का मतलब हो गया सिक्योरिटी का रिटर्न, जो कि कितना आया है 15%, मैंने यहाँ लिखा 15। कैरेक्टरिस्टिक लाइन स्टार्ट कहाँ से होगी, अल्फा, अल्फा से स्टार्ट होगी। अल्फा मतलब वही जो हमने क्रिटिकल लाइन में किया था वो वाला पॉइंट चाहिए। बीटा क्या हमको पता है, यस, और आर एम हमने निकाल लिया है 12, तो 15 इज इक्वल टू 15 आया, ये 15 आया, किसका रिटर्न है ये, स्टॉक का। अल्फा कैसे आएगा नहीं मालूम, अल्फा इसी में यूज होने वाला है और एक अल्फा और पड़ा हुआ है वो कुछ और ही पढ़ने वाले। बीटा हमको मालूम है, आर एम हमको मालूम है, तो इससे हमारा क्या निकल जाएगा सर, इससे हमारा अल्फा निकल जाएगा। अल्फा कितना आ गया 8.94%। अब expected return of security is equal to, line कहां से स्टार्ट होगी, एक तो आएगा 8.94 जिसको आपने क्या निकाला अल्फा, प्लस बीटा कितना है 0.505 और यहां आ जाएगा आर एम, आर एम।
It means अगर मैं यहाँ मार्केट का रिटर्न लिखूँगा कुछ भी, तो कोई भी मुझे एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑफ स्टॉक बता देगा। याद करो वही तो किया था यार हमने concept, y is equal to B M X, ऐसा कुछ एक क्रिटिकल लाइन का इक्वेशन पढ़ा था, उसी लाइन से ये बना है। ठीक है सर, काम की बात करें क्या? हाँ, काम की बात सर ये है कि बीटा निकालना आसान है, बीटा तो निकल गया, लेकिन जो पूछा जाएगा ना वो पूछा जाएगा बताइए कैरेक्टरिस्टिक लाइन क्या होगा फॉर सिक्योरिटी एक्स। तो इसके लिए करना क्या, पहले एक्स का रिटर्न लिख देना। एक्चुअली लाइन ऐसी होती है alpha plus beta R M, ये एक्सपेक्ट रिटर्न ऑफ सिक्योरिटी है। तो यार हमको बीटा पता होता, हमें आर एम पता होता, हमें अल्फा नहीं पता होता। तो हम क्या करते हैं, एक्सपेक्टेड रिटर्न को पहले पुट कर लेते, उससे अल्फा निकाल लेते हैं, और एक बार अल्फा पता लग गया तो फिर तो ठीक है, हम अल्फा पता लग गया तो यहाँ लिख दिया, और उसके और ये जो लाइन आई इसी का नाम हो जाएगा सी एल। ठीक है, वही मैंने काम किया। यहाँ रट्टू, यहाँ मेरे पास टाइम ही नहीं है कॉन्सेप्ट समझाने का, मुझे बहुत स्पीड से काम करना पड़ेगा। ठीक है चले, यस, और इसी को बोला जाता है कैरेक्टरिस्टिक लाइन। चलो तो पहले नंबर पे क्या पढ़ा था, अब थोड़ा स्पीड से चलते हैं, बहुत हो गया। सर फर्स्ट नंबर पे हमने पढ़ा था सी ए पी एम का इक्वेशन जी। दूसरे नंबर पे पढ़ा था हमने, अ, बीटा कैलकुलेशन, यस, जिसमें हमने कैरेक्टरिस्टिक लाइन भी पढ़ा था, यस। तीसरे नंबर पे हम पढ़ रहे हैं बीटा ऑफ पोर्टफोलियो। आखिर पोर्टफोलियो का बीटा कैसे निकाला जाता है, कुछ भी नहीं है, सिम वेटेड एवरेज करना है, बात खत्म। मतलब क्या कहना चाहते हो सर? बेटे एक बात बताऊं, हमारे पास मान लो चार स्टॉक्स हैं, ए बी सी डी, और पैसा ये लगा साढ़े चार लाख, एक पच्चीस, पचहत्तर और एक पचास, और उसका बीटा भी दिया हुआ है। तो मेरा पोर्टफोलियो है कितने का, अगर ऐड करोगे तो आपको पोर्टफोलियो कितने रुपए का ही पता लग जाएगा। देख लूं कि एक बार चार लाख, चार लाख, सॉरी, चार लाख पचास हजार प्लस एक लाख पच्चीस हजार प्लस पचहत्तर हजार प्लस एक लाख पचास हजार, तो मेरा जो पोर्टफोलियो है वो कितने का है, आठ लाख, और आरएफ दिया और मार्केट का रिटर्न दिया। ठीक है, हमसे मांग क्या रहा, हमें एक्सपेक्टेड रिटर्न निकालना है। किसका निकालना, पोर्टफोलियो का नहीं निकालना, हर एक सिक्योरिटी का निकालना है। इसका, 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 चार स्टॉक्स है और चारों का हमें एक्सपेक्टेड रिटर्न निकालना है, और किसके हिसाब से निकालना है, सीएपीएम के हिसाब से निकालना, कैपिटल एसेट प्राइसिंग मॉडल। और मैंने जो चार स्टॉक्स उठा रखा है ना, पोर्टफोलियो जो बना रखा है, वो कुछ ज्यादा रिस्की भी है, कुछ कम रिस्की भी है, इस तरह से मैंने बना रखा है। तो निकाल सकते हैं क्या, इसका एक्सपेक्टेड रिटर्न कितना आएगा, इसका कितना आएगा, इसका कितना आ जाएगा। हाँ सर हो जाएगा।
तो सीएपीएम का इक्वेशन हमको मालूम है, expected return R F plus R M R beta, और बस आ, ये चेंज नहीं होगा, ये चेंज नहीं होगा, बस बीटा चेंज करते जाइए, आंसर निकल जाते जाएगा। Expected return of individual stock का निकल गया। अब क्या पोर्टफोलियो का निकल जाएगा? यस सर, वेटेड एवरेज कर लेंगे। और ये मैंने वेटेड एवरेज किया, ये फोर्टी फाइव थाउजेंड नहीं है, फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड, ठीक है। बाकी आप देख लेना कैलकुलेशन, एक पच्चीस, seventy five thousand, one lakh fifty thousand, ठीक है। तो पोर्टफोलियो का रिटर्न कितना आ गया? Fourteen point three seven. अब दूसरे नंबर पे क्या मांग रहा है? बीटा ऑफ पोर्टफोलियो। तो बीटा ऑफ पोर्टफोलियो निकालने का तरीका कैसे है? एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो ये मालूम है हमको, यस, आर एफ मालूम है, R M minus R F मालूम है, बस बीटा किसका, क्योंकि ये पोर्टफोलियो का रिटर्न लिखा है तो यहाँ जो बीटा आएगा वो तो पोर्टफोलियो का आएगा, और बीटा ऑफ पोर्टफोलियो हमने ये निकाल लिया। It means एक ये तरीका है, क्वेश्चन आते हैं सर एग्जाम में, तो तरीका क्या है? एक तो ये तरीका है कि सर आप एक काम कीजिए, आप हर एक स्टॉक का सीएपीएम के हिसाब से एक्सपेक्टेड रिटर्न निकालिए और जो रिटर्न निकला है उसका वेटेड एवरेज कर दीजिए, तो ये किसका रिटर्न हो जाएगा? पोर्टफोलियो का रिटर्न। और उसके बाद सर आप एक काम कीजिए, पोर्टफोलियो का रिटर्न निकल गया तो वो आपसे पोर्टफोलियो का बीटा मांग रहा था, पोर्टफोलियो का बीटा निकाल लीजिए। एक तो ये तरीका। दूसरा तरीका है कि आप पहले पोर्टफोलियो बीटा निकालिए, वेटेड एवरेज, ये साढ़े चार लाख है ना, तो वेटेड एवरेज हमने पोर्टफोलियो का बीटा निकाला तो ये आ गया one point three nine five, ठीक ठीक है sir, one point three nine five. और फिर पोर्टफोलियो का बीटा सुन लो, सुन लो, सुन लो, सुन लो, सुन लो बच्चों, सुन लो, ये जो पोर्टफोलियो का बीटा निकालने का क्वेश्चन है ना वो बहुत ज्यादा आता है हमारे एग्जाम में। अब एग्जाम में जब आता है ना यार, वैसे तो यार कुछ है नहीं है मालूम है, सीधा वन पॉइंट, इसमें जरूरत नहीं है, पर आईसीएआई टेबल बना के काम करता है, वेटेड एवरेज करता है पर टेबल बना के काम करता है। तो मेरी भी रिक्वेस्ट है, थोड़ा सा टाइम लगे तो लगे, नो डाउट सर 1.395 के लिए क्या टेबल बनाना, बना लेना यार, दिक्कत क्या है, देखो पास होना है यार, है ना। तो टेबल कैसे बनाया जाता है वो हमको, मैं कह रहा हूँ पोर्टफोलियो बीटा या तो ऐसे निकालो वेटेड एवरेज ही, या तो ऐसे निकालो एबीसीडी लिख देना, ये साढ़े चार लाख ये लिख दोगे तो ये आ गया मेरा आठ लाख रुपए, और वेट लिख देंगे, वेट निकालना आता है ना आपको, वेटेड एवरेज, हाँ सर ये वेट आ गया, और weight into beta, weight into beta करोगे तो ये आ गया one point three nine five, one point three nine four या one point three nine five, ठीक है।
ठीक है सर। और एक बार पोर्टफोलियो का बीटा निकला तो एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो तो हम वैसे भी निकाल लेंगे। ठीक है, तो कितना पॉइंट हो गया? CAPM equation, beta calculation, portfolio beta कैसे निकालते। अब सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसका नाम है beta management. Point number four, क्या पढ़ रहे हैं हम? कैपिटल एसेट प्राइसिंग मॉडल। उसमें क्या पढ़ने जा रहे हैं? Beta management. और यहां से बहुत क्वेश्चन है भाई, बहुत क्वेश्चन है। बीटा मैनेजमेंट है क्या? सुनो, बीटा मैनेजमेंट यार आपने ना बहुत सारे स्टॉक्स आपके पास है, ए बी सी डी, किसी का बीटा कम है, किसी का बीटा ज्यादा है, कोई ज्यादा बीटा है, कोई कम बीटा, ये बीटा ज्यादा है, ये बीटा कम है। तो इसके हिसाब से आपने पोर्टफोलियो बीटा निकाला और पोर्टफोलियो बीटा आ गया आपका 1.40, मन से लिख रहा हूँ 1.40 वेटेड एवरेज पोर्टफोलियो बीटा आ गया। अब इसको, और बीटा का मतलब क्या है सर? बीटा का मतलब है कि मार्केट गिरा ना 10% से तो आपका पूरा की पूरा पोर्टफोलियो गिर जाएगा 14% से, चाहे आप एक स्टॉक में लगाओ चाहे चार स्टॉक्स में, आपने लगाया तो मार्केट के गिरने से आपका पोर्टफोलियो तो गिरेगा। अब मेरे मन में क्या इससे बचा जा सकता है? बचा जा सकता है, थोड़ा बहुत तो बच ही सकते हैं। सर कैसे बचोगे? वो डिपेंड करता है आपके एक्सपेक्टेशन पे, इसको बोलते हैं एक्सपेक्टेशन थियरी। सर कैसे? अगर आपको लग रहा है कि मार्केट गिरने वाला है तो इस पोर्टफोलियो का जो बीटा है ये कम होना चाहिए कि ज्यादा होना चाहिए? सर मार्केट गिरेगा, यस, तो पोर्टफोलियो भी गिरेगा, तो बोलो जोर से गिरे कि धीरे से गिरे? सर धीरे से गिरे, गिरे थोड़ा सा गिर जाए चल जाएगा, सब बर्बाद हो रहा है तो हम भी बर्बाद होने को तैयार है, पर बिल्कुल थोड़ा सा। तो ये जो पोर्टफोलियो बीटा दिख रहा है आपका, ये इसको हम कम करने की कोशिश करेंगे, इसको हम मैनेज करेंगे। तो कम कैसे करें? तो कम ऐसे भी कर सकते, पहला तरीका ये जो जिसमें सबसे ज्यादा बीटा दिखाई दे रहा है, कितना बीटा, बीटा दिखाई दे रहा है 1.75, इसको बेच दीजिए। बहुत रिस्की है ये, क्योंकि अगर गिरा ना मार्केट तो ये वाला जो स्टॉक है ये तो बर्बाद कर देगा आपको। तो इसको बेच दीजिए और जो सस्ता जिसका बीटा कम है वो वाला स्टॉक खरीद लीजिए, टेंशन खत्म। मतलब एक स्टॉक को रिप्लेस करके दूसरा स्टॉक डाल दीजिए। एक तो ये तरीका है बीटा मैनेजमेंट का।
दूसरा तरीका यह है कि इन पोर्टफोलियो को हाथ मत लगाइए, छूना भी मत इसको, और कुछ पैसे रिस्क फ्री में डाल दीजिए। दो तरीके, या तो इनको एज it is रहने दो और कुछ पैसे और रिस्क फ्री में डाल के पूरा पोर्टफोलियो बना लीजिए। आपको बीटा कम करना है, कैसे भी कम करो। और एक तरीका है सर <clears throat> कि इसमें से कुछ पैसे निकालो, इसमें से सब में से थोड़ा थोड़ा पैसा निकाल कर रिस्क फ्री में डाल दीजिए। रिस्क फ्री का बीटा क्या होता है? जीरो। अच्छा, ये है बीटा मैनेजमेंट। और अगर ऐसा लग रहा है कि मार्केट बढ़ने वाला फ्यूचर में, अच्छा है, इकोनॉमी बूम है, तो भैया इसमें लगाओ पैसा, और जरूरत पड़ी तो रिस्क फ्री से भी लगाओ और इसमें लगा दो। तो दो तरीके हैं, पहला एक स्टॉक को बेच के दूसरे स्टॉक में पैसा डालो, दूसरा रिस्क फ्री का यूज कीजिए, और तीसरा और तरीका है कि बीटा मैनेजमेंट कैसे कर सकते हैं, वो कर सकते हैं with the help of stock index future. वो यहाँ नहीं पढ़ेंगे, वो हम डेरिवेटिव में पढ़ेंगे, डेरिवेटिव के रिवीजन में वो आ जाएगा। तो beta management means changing of beta on the basis of market expectation. आपको क्या लग रहा है, अगर market is expected to rise, आपको लग रहा है कि मार्केट बढ़ने वाला, तो बीटा क्या होना चाहिए? इंक्रीज। अगर आपको लग रहा है कि मार्केट गिरने वाला, तो बीटा क्या होना चाहिए? डिक्रीज। और टेक्निक्स कौन कौन सा यूज करोगे, या तो रिस्क फ्री सिक्योरिटी को यूज करोगे, ठीक है, जो मैं बताया आगे बताऊंगा भी, या तो एक स्टॉक को बेचोगे और दूसरे को खरीदोगे, या तो stock index future, stock index है, स्टॉक इंडेक्स फ्यूचर यूज करोगे, जो कि आपको कहां पढ़ना है, डेरिवेटिव्स में पढ़ना है। ठीक है, ठीक है सर। तो चले, ये तो हो गया कहानी, किससे, थियोरी जो मैंने करवाया। प्रैक्टिकल पॉइंट पे आ जाते ज्यादा अच्छा। एग्जाम्पल नंबर 16, अब ध्यान से काम करना है भाई साहब, बहुत सारे क्वेश्चन है इसमें। करें, यस। चार स्टॉक्स है, ए बी सी डी, और उसका बीटा दिया है, और पहले नंबर पे बोल रहा है पोर्टफोलियो बीटा निकालिए। पहले वही बोलेगा कि कहेगा कि पोर्टफोलियो बीटा निकालिए, जो कि हमने निकाल लिया होगा, और पोर्टफोलियो बीटा आ गया 1.24। पहला काम खत्म हो गया, पोर्टफोलियो बीटा आ गया, वेटेड एवरेज बीटा यार वो कर लोगे आप 1.24। पहला तो हो गया। दूसरे नंबर पे क्या बोल रहा, अब ध्यान से समझना दूसरे नंबर पे क्या बोल रहा। अगर हम इन्वेस्ट कर रहे हैं कितना, 3 लाख, किसमें पैसा लगा रहे हैं, रिस्क फ्री में, और रिस्क फ्री का बीटा क्या होता है, जीरो। तो बताइए अब पोर्टफोलियो का बीटा क्या आ जाएगा।
It means जो पैसे जहाँ पड़े हैं वो पड़े रहने दो, इसके अलावा हम रिस्क फ्री स्टॉक में भी पैसा लगा रहे हैं तीन लाख, तो मेरे पोर्टफोलियो के बीटे, बीटा में कोई फर्क पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा, ये देखना। हमारा पोर्टफोलियो तरीका और था कि सर इसमें और ऐड कर देंगे तीन लाख और इंटू क्या हो जाएगा जीरो और टोटल कितना हो जाएगा पंद्रह लाख, बात खत्म। या फिर हम कहते हैं कि यार छोड़ो ना, हमारे पास और एक शॉर्टकट टेक्निक है, हमारा ऑलरेडी कितना पैसा लगा हुआ बारह लाख और जिसका बीटा कितना है वन पॉइंट टू फोर, पंद्रह लाख सॉरी बारह लाख इंटू वन, और कितना पैसा लगा है हमने रिस्क फ्री में तीन लाख, और रिस्क फ्री का बीटा क्या है जीरो, और टोटल बारह और तीन पंद्रह लाख का हमारा पोर्टफोलियो है। तो बताओ पोर्टफोलियो का बीटा कितना आ गया पॉइंट नाइन नाइन थ्री। ठीक है जी, हाँ पॉइंट नंबर थ्री बहुत अच्छा है और इस पॉइंट नंबर थ्री से हमारा बहुत कुछ कॉन्सेप्ट कवर होने वाला है। पढ़े, we want to reduce beta of portfolio. अगर हमें बीटा ऑफ पोर्टफोलियो पॉइंट एट five रखना है तो, तो how much amount to be invested in risk free, risk free में कितना पैसा लगाएँगे एक्स। सर इससे कंपैरिजन इसको छोड़ दो, ये तो हो चुका है, ये पंद्रह लाख की बात नहीं है, ये रिस्क फ्री वाला छोड़ देते हैं। मैं कह रहा हूं कि मेरा ऑलरेडी कितना लगा हुआ है बारह लाख, और ऑलरेडी बीटा पोर्टफोलियो कितना आया हुआ है वन पॉइंट टू फोर, ये टू पॉइंट फोर वन देख लेंगे यार, देख लूंगे यार, वन पॉइंट टू फोर आया हुआ। हम कहते हैं इस पोर्टफोलियो का बीटा को वन पॉइंट टू फोर से पॉइंट एट फाइव करना है, ठीक है, तो हमें रिस्क फ्री में पैसा लगाना है। कितना लगाए कि पोर्टफोलियो का बीटा पॉइंट एट फाइव आ जाए, तो कितना लगाए एक्स, वही मैंने काम किया होगा। मैंने माना it is assume that risk free investment be x, पैसा कितना लगाना एक्स, तो पॉइंट एट फाइव, पॉइंट एट five क्या है पोर्टफोलियो बीटा, बारह लाख ऑलरेडी लगा इंटू वन पॉइंट टू फोर और एक्स इंटू जीरो, जीरो क्यों, क्योंकि रिस्क फ्री का बीटा जीरो होता है, और बारह लाख प्लस एक्स, वही तो किया था, बारह लाख प्लस एक्स, इस इक्वेशन को सॉल्व किया तो बताइए रिस्क फ्री में कितना पैसा लगाना है पांच लाख बावन हजार। सर इसका मतलब, इसका मतलब ये हुआ कि जो बारह लाख रुपए है वो तो रहेगा ही रहेगा, प्लस और रिस्क फ्री में कितना आ जाएगा पांच लाख बावन हजार। अब तो टोटल पोर्टफोलियो आपका इतने का बन गया। एक्चुअल में ये मतलब है आपको इस पोर्टफोलियो के साथ छेड़छाड़ नहीं करनी है, ठीक है ना, ठीक है सर।
आईसीएआई क्या करता है सर? इस मेथड के अलावा आईसीएआई का और एक मेथड है, वो क्या है? बोल रहा है यार पोर्टफोलियो का बीटा कैसे निकाला जाता है? बोले बीटा ऑफ स्टॉक्स, ये 12 लाख पे जो लगाया उसका वेट, और बीटा ऑफ बी और उसका वेट, ठीक। ऑलरेडी हमारा 1.241 है किसका, स्टॉक्स का, सब मिलाकर पोर्टफोलियो का बीटा, तो उसका वेट ऑफ ए, और हमको किसका डालना है, रिस्क फ्री का। रिस्क फ्री का बीटा क्या होता है, जीरो, और यहाँ जाएगा 1 minus weight of A. Ultimately तो सर ये जीरो ही हो जाएगा, यस। तो अब वेट ऑफ ए निकल सकता है, कैसे निकलेगा, 0.85, तो ये आ गया 0.685, 0.685, ये क्या निकला, वेट ऑफ ए। समझा रहा हूँ आईसीएआई का। सर वेट ऑफ ए का मतलब क्या होता है, वेट ऑफ ए कैसे निकाला जाता है, बड़ा सिंपल है। बोले target beta divided by beta of portfolio. बोले जब भी ऐसा बोलेगा ना कुछ नहीं करना, वेट ऑफ ए निकालना है तो ऐसे करना, टारगेट बीटा, टारगेट बीटा कितना रखना है आपको सर, 0.85, और बीटा ऑफ पोर्टफोलियो कितना है 1.241, तो आंसर यही आ जाएगा 0.685। यहाँ तक ठीक है, ठीक है। इसका मतलब वो क्या समझाना चाहता है, वो ये समझाना चाहता है कि जो 12 लाख है जो लगा हुआ है उसका वेट है 0.685, वो है 0.685 के बराबर। तो 12 लाख डिवाइडेड बाय 0.685, तो हमारा जो टोटल पोर्टफोलियो होगा वो होगा सत्रह लाख इक्यावन हजार आठ सौ पच्चीस। यहाँ तक ठीक है। उसमें से 12 लाख तो हमारा पहले से पोर्टफोलियो है, बचा हुआ पैसा हम कहाँ लगा देंगे, रिस्क फ्री में। लगभग इतना ही आएगा, फ्रैक्शन की वजह से अलग आया। कहना क्या चाहता हूं मैं, बस ये समझने की कोशिश करना। मैं ये कहना चाहता हूं, मैं ये कहना चाहता हूं, या तो ऐसे कर लो या तो ऐसे कर लो, और मेरे ख्याल से आपको आईसीएआई वाला ज्यादा मजा आता होगा। सर वेट ऑफ ए निकालना तो target beta divided by beta of portfolio, जो भी वेट आएगा और जो भी पोर्टफोलियो है, जो पोर्टफोलियो वो इसके बराबर है, तो टोटल पोर्टफोलियो तो 12 लाख से ज्यादा हो जाएगा ना सर, तो ये निकल गया। इसमें से 12 लाख तो है ही हमारे पास, बचा हुआ है रिस्क फ्री स्टॉक आ जाएगा। ऐसे भी कर सकते हो या तो ऐसे भी कर सकते हो, आपकी मर्जी, ठीक। लेकिन समस्या उस पॉइंट में नहीं है, ये तो कर ही लोगे, समस्या आ गई इस पॉइंट में। अब ये क्या बोल रहा है, इसको ध्यान से पढ़ो, वो बोल क्या रहा है, पढ़िए अच्छे से।
पढ़ो। Yes, suppose we want to reduce beta of portfolio 0.85, यही करना है, लेकिन इसके लिए 12 लाख तो था, उसमें रिस्क फ्री डाल रहे हो ऐसा नहीं है। क्या बोल रहा है कि हम रिस्क फ्री तो खरीदेंगे ही, लेकिन जो एग्जिस्टिंग स्टॉक है उसको बेच देंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मेरे पास 12 लाख है, पहले वाले इस पॉइंट में मैं क्या कर रहा था सर, मैं क्या कर रहा था, मैं रिस्क फ्री को बस इसको छू नहीं रहा था, ये एज it is रहेगा, रिस्क फ्री को ऐड कर दे रहा था। अभी क्या करना, बोले ऐसे नहीं, 12 लाख में से कुछ स्टॉक्स बेच दो और उतने ही रुपए के रिस्क फ्री खरीद लो। It means मेरा पोर्टफोलियो कितना रहेगा, 12 लाख का ही 12 लाख रहेगा। सोचो ना यार, 12 लाख में से 2 लाख का बेचा और 2 लाख का रिस्क फ्री डाल दिया, तो बताइए कितने रुपए की वेट कितना आ जाए, 0.85। यहाँ पॉइंट, ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है। चलो तो हम अपने तरीके से करें। यस, 0.85, 12 lakh into two point one point two four one minus बेचोगे क्या एक्स, और उसका भी बीटा क्या रहेगा 1.241, मतलब इसी में से तो बेच रहे हो और खरीद रहे हो एक्स उतना ही अमाउंट का, उसका बीटा क्या है जीरो, नीचे 12 लाख का 12 लाख रहेगा। उस हिसाब से एक्स का वैल्यू आ गया 3,78,082। It means मेरा पोर्टफोलियो कितने का रहेगा, टोटल पोर्टफोलियो रहेगा सर 12 लाख का, उसमें से रिस्क फ्री आ जाएगा 378082, और 12 लाख में से ये माइनस करोगे तो यहाँ आ जाएगा जो आपने स्टॉक स्टॉक्स था 12 लाख का, पर कुछ इधर ट्रांसफर कर दिया। दूसरा आईसीआई तो वही चलता है, और ये निकाला 0.685। अब इस 0.685 का मतलब समझना, अब मतलब है कि टोटल सर अब 12 लाख रहेगा, 12 लाख का 0.685 इधर चला जाएगा और बचा हुआ इधर आ जाएगा, अब अंतर आ जाएगा। It means आठ लाख बाईस हजार ये आ जाएगा और थ्री लाख सेवेंटी एट ये आ जाएगा। ये क्यों आया, बात समझ में आ रही है ना, क्योंकि अब पोर्टफोलियो में से ही इसमें से 12 लाख में से कुछ पैसे यहाँ ट्रांसफर कर रहे हैं। दोनों पॉइंट्स में अंतर अगर समझ में नहीं आ रहा है तो फिर दिक्कत में पड़ जाओगे आप, क्योंकि इंस्टीट्यूट दोनों ही पॉइंट से क्वेश्चन दे रहा है आजकल। ठीक है, डिस्पोज ऑफ वाला शब्द आएगा, करवाऊँगा मैं वो डेरिवेटिव या यही होगा तो मैं करूँ, बाकी डेरिवेटिव में तो है ही वो क्वेश्चन। चले क्वेश्चन बनाए क्या, यस ठीक है सर।
और एक एग्जांपल है, देख ही लेते यार। तो एक मैंने किसको यूज किया था, रिस्क फ्री। दूसरा क्या तरीका है सर, एक सिक्योरिटी को बेचिए दूसरे को खरीद लीजिए। तो तीन स्टॉक्स है ए बी सी और उनका बीटा दिया हुआ है। सबसे पहले पोर्टफोलियो बीटा निकालना, तो वेटेड एवरेज वो तो कोई भी निकालेगा 1.93। दूसरा, suppose we want to replace security C, security C को रिप्लेस करना चाहते हैं जिसमें 3 लाख रुपए लगा हुआ है, उसकी जगह क्या खरीदना चाहते हैं सर, डी खरीदना चाहते हैं जिसका बीटा है 1.25। तो बताइए बीटा ऑफ पोर्टफोलियो क्या आएगा, सिंपल है। टोटल पोर्टफोलियो कितना था 15 लाख और उसका बीटा कितना निकला था 1.93, हटा रहा है 3 लाख इंटू थ्री, आ रहा 3 लाख, ये 13 लाख नहीं है, 3 लाख इंटू 1.25, तो ये आ गया 1.50, सिंपल। दूसरा, suppose we want to replace security C, security C को हटा रहा है और नया सिक्योरिटी ले रहा है जिसका बीटा कम होना चाहिए और इतना होना चाहिए कि पोर्टफोलियो का बीटा 1.75 होना चाहिए, ठीक है, हो जाएगा 1.75, 15 lakh into 1.93 minus security C हटा रहा है 3 लाख इंटू 3 और लगा रहा है 3 लाख किसमें, ये बीटा ये होना चाहिए कि पोर्टफोलियो की बीटा 1.75 आ जाए, तो आंसर आ जाएगा 2.083, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 18, सॉरी क्वेश्चन है एग्जाम्पल नंबर, एग्जाम्पल ही सब कुछ है यार, एग्जाम्पल से ना आपके बिल्कुल कॉन्सेप्ट कवर हो जाएगा। पर ये अच्छा, अच्छा एग्जाम्पल, अच्छा तीन स्टॉक्स है, 2 लाख, 2 लाख, 1 लाख, टोटल 5 लाख, बीटा दिया 2, 1.8 और 0.9। सबसे पहला पोर्टफोलियो बीटा निकालना जो बहुत आसान है और वो आ गया 1.70, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। दूसरा पॉइंट समझना, suppose we want to increase beta, और कितना बीटा करना चाहते हैं, बोले 1.9, अभी 1.70 था, अब करना है 1.9, ऐसे कैसे हो सकता है? बोले हाँ, हमें ऐसा लग रहा है कि मार्केट बढ़ेगा इसलिए हम बीटा भी बढ़ाना चाहते हैं, 1.9 करना चाहते हैं, और इसके लिए हम किसको लेना चाहते हैं, बोले हम रिस्क फ्री को यूज, यूज करना चाहते हैं। रिस्क फ्री को कैसे यूज करोगे? मेरा तो मार्केट में ऑलरेडी पैसा लगा है और जो पैसा लगा है वो रिस्क की सिक्योरिटी में लगा है और उसका बीटा ऑलरेडी 1.7 है, तो रिस्क फ्री में डालोगे तो बीटा तो कम हो जाएगा वेटेड एवरेज। बोले नहीं, बढ़ भी सकता है, आप रिस्क फ्री में पैसा लगाओ मत, वहाँ से और पैसा उठाइए, अच्छा, और उसको भी मार्केट में लगाइए।
तो वही है। तो यहाँ मैंने रिस्क फ्री को क्या माना, एक्स 1.9 रखना है, पांच लाख इंटू वन पॉइंट सेवन और एक्स इंटू जीरो। तो मेरा टोटल पोर्टफोलियो पांच लाख तो पहले से लगा है, कुछ पैसे और लगा दूंगा तो आंसर आ जाएगा। और कितना पैसा लगेगा, five to six three to. ठीक, अच्छा क्वेश्चन है। It means wait negative में आएगा, नेगेटिव आ जाने देना, डरना मत। और सर वैसे भी कर सकते हैं क्या, टारगेट बीटा और बीटा पोर्टफोलियो ऐसे भी कर सकते हैं। टारगेट बीटा कितना, one point nine zero, beta of portfolio कितना, वन पॉइंट सेवन जीरो, ऐसे भी करके कर सकते थे। वन पॉइंट वन वन सेवन करके आ जाता, ठीक है, और फिर उसके हिसाब से काम कर लेते। खैर हमारा ये क्वेश्चन से हो गया बात कर। चलो भाई बहुत टाइम पास हो गया सर, क्वेश्चन बनाए क्या? यस, क्वेश्चन बनाने जा रहे हैं, देखते हैं। A portfolio manager has the following four stocks in his portfolio: VSL, CSL, SML और एपीएल, और नंबर ऑफ शेयर्स दिया है और मार्केट प्राइस दिया और बीटा दिया है। सबसे पहले बोला पोर्टफोलियो बीटा निकालिए। क्या पोर्टफोलियो बीटा निकालना है? वैसे तो वेटेड एवरेज हो सकता, प्लीज, पर मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि आप टेबल बनाओगे, ठीक है। तो टेबल कैसे बनाया, स्टॉक्स लिखा, नंबर्स लिखा, उसको मार्केट प्राइस से मल्टीप्लाई कर दिया, तो यहाँ आ गया अमाउंट। टोटल पोर्टफोलियो कितने का है, बारह लाख। और फिर वेट निकाला और फिर बीटा से मल्टीप्लाई किया तो फाइनल आंसर आ गया वन पॉइंट वन जीरो एट। मैं बार बार बीटा निकालने के लिए, टेबल बनाने के लिए इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि कुछ आगे हो ना हो पर इस पे अच्छे खासे नंबर मिल जाएंगे, ठीक है, ठीक है सर, बीटा ऑफ पोर्टफोलियो आ गया। If the portfolio management seeks to reduce, beta कम करना चाहते हैं और बीटा कितना करना चाहते हैं, पॉइंट एट करना चाहते हैं, तो बताइए रिस्क फ्री में कितना इन्वेस्टमेंट करेंगे। It means ये बारह लाख का बारह लाख रहेगा, साथ में हमें रिस्क कहीं भी डिस्पोज्ड ऑफ ऐसा शब्द नहीं लिखा, तो बारह लाख का बारह लाख रहेगा प्लस और रिस्क फ्री में और इन्वेस्ट करेंगे हमारे पास, ठीक। तो बारह लाख हमारा इक्वेशन के हिसाब से हमें बीटा कितना रखना है सर? सर बीटा रखना पॉइंट एट, तो पॉइंट एट लिखा, बारह lakh into one point one zero eight और रिस्क फ्री में कितना डालना है, एक्स इंटू जीरो और बारह लाख प्लस एक्स। तो इसको सॉल्व किया तो सॉल्व करने से अमाउंट आ गया और अमाउंट कितना आ गया, four lakh sixty two thousand.
तो टोटल अब हमारा पोर्टफोलियो कितने का बन गया? सोलह लाख बासठ हजार का, जिसमें बारह लाख आपका कहाँ पैसा फंसा हुआ है स्टॉक्स में, और चार लाख बासठ हजार कहाँ लगा दिया आपने? रिस्क फ्री स्टॉक में। कोई दिक्कत है यहाँ तक? कोई दिक्कत नहीं सर। अब इंस्टीट्यूट क्या करता है? इंस्टीट्यूट इस बात को वेरीफाई करने की कोशिश करता है कि पोर्टफोलियो का बीटा, ये मिसप्रिंट है, 0.80 आ रहा है कि नहीं आ रहा। 0.80 ही रखना था ना। यहाँ कैलकुलेशन देख लेना आप, आप कैलकुलेशन देख लोगे, ये तो जीरो आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि कैलकुलेशन के लिए मेरे पास टाइम नहीं। तो अभी क्या करना, इसको वेरीफाई करना है, या अमाउंट लिख देना पाँच लाख, एक लाख, दो लाख, चार लाख, पाँच लाख, एक लाख, दो लाख, चार लाख। तो टोटल कितना हो गया? पाँच लाख, एक लाख, दो लाख, चार लाख, और रिस्क फ्री में आएगा चार लाख बासठ हजार। तो टोटल मिलाकर आ गया सोलह लाख बासठ हजार। आप कैलकुलेशन देख लोगे और फिर वेट निकला, वेट इंटू बीटा लिखोगे तो बीटा आ जाएगा और बीटा आ जाएगा 0.80। आपको ये वेरीफाई करना पड़ेगा, ठीक है, ठीक है, ठीक है सर। पॉइंट नंबर टू हो गया। अगर Portfolio Management इंक्रीज करना चाहता है 1.2 बीटा, पहले कितना था 1.108 और 1.2 करना चाहता तो क्या होगा? तो मेरे ख्याल से ये मैंने नहीं करवाया, ये मैंने बच्चों से ही करवा लिया था और उन्होंने आसानी से कर दिया था। नो डाउट कि रिस्क फ्री यहाँ बोरो आएगा, मेरे ख्याल से आप कर लोगे। हाँ यार, नहीं तो आपको मैंने नोट्स दे ही रहा हूँ, जाइए डिस्क्रिप्शन में आपको मेरे, अ, किसी स्टूडेंट का क्लास नोट्स मिल जाएगा प्रॉपरली, ठीक है, टेंशन खत्म। चलिए इस क्वेश्चन को करके जाना, ये क्वेश्चन अच्छा है यार। Question number 23, question number 23 पढ़े। Mister Fedup wants to invest an amount, कितना रुपए? 520 lakh, and had approached his portfolio manager. The portfolio manager had advised Mister Fedup to invest in the following manner. तो आपने पैसा लगाया 60, 80, 100, 120 और 160 और बीटा दिया हुआ है, ठीक है। You are required to advise Mister Fedup in regard to the following using capital asset pricing model, ठीक है।
हमें निकालना expected return on the portfolio अगर आरएफ दिया है आठ परसेंट और निफ्टी मतलब आरएम दिया है दस परसेंट और हमें निकालना एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो। सबसे अच्छा तरीका, पोर्टफोलियो का बीटा निकालिए और फिर सीएपीएम में लगा दीजिए। तो वही इन्होंने भी पोर्टफोलियो का बीटा निकाला है और सीएपीएम में लगा दिया, तो आंसर आ गया ten point two one percent. और एडवाइस कीजिए रिप्लेस करना सिक्योरिटी बेटर, कहाँ है सिक्योरिटी बेटर, ये वाला जिसका बीटा है वन, उसको किसके साथ रिप्लेस करने का सोच रहे हैं, निफ्टी। कोई मतलब नहीं है, निफ्टी का भी बीटा वन होता है, उसका भी बीटा वन होता है, तो रिप्लेस करने का कोई सेंस नहीं। ठीक है, इसको मैंने लिखवा दिया था। क्वेश्चन नंबर एटीन कहाँ का क्वेश्चन है, स्टडी मैट का, प्रैक्टिस मैनुअल का, और ये क्वेश्चन बार बार आता है तो अच्छे से करना होगा। पढ़े, yes. Your client is holding the following security. अच्छा क्वेश्चन है भाई, अच्छा क्वेश्चन है, प्लीज अच्छे से देख के जाना। मेरी जो अब कल, अ, मेरा लास्ट रिवीजन लेक्चर आएगा ना portfolio management का, उसमें एक रिवीजन लिस्ट डाल दूँगा कि इन क्वेश्चंस को पक्का पेन कॉपी उठाइए और बनाकर देखिए, ये क्वेश्चंस अच्छे हैं बहुत। तो पर्टिकुलर्स ऑफ सिक्योरिटी दे रखा एक्स वाई जेड और बॉन्ड्स। अगर इन स्टॉक्स में पैसा लगाते हो तो आज कितना लगेगा, ये आठ हजार, दस हजार, सोलह हजार, चौंतीस हजार। कब लगाएँगे, आज, कॉस्ट दिया है। और जब पैसा लगाए हो तो आपको डिविडेंड या इंटरेस्ट भी तो मिलेगा, और कितना मिलेगा, बोले इतना इतना हमें डिविडेंड या इंटरेस्ट भी मिलेगा। और जहाँ आज लगाए हो तो उसका मार्केट प्राइस क्या हो गया, बोले मार्केट प्राइस ये हो गया आठ हजार दो सौ, दस हजार पांच सौ, बाईस हजार और thirty two hundred, thirty two three hundred. और उसका बीटा भी दिया है। और रिस्क फ्री कितना दिया है, पंद्रह परसेंट। मांग क्या रहा है सर, मांग क्या रहा है, expected rate of return in each, हर एक का आपको हर एक का एक्सपेक्टेड रिटर्न निकालना है using the capital asset pricing model. Sir तो एक्सपेक्टेड रिटर्न निकालने का फॉर्मूला है R F plus R M minus R F into beta. मान लो हमको इसका निकालना है सी कंपनी एक्स का, तो आर एफ हमको पता है क्या, आर एफ दिया सर पंद्रह परसेंट, आर एम पता है क्या, नहीं, बीटा पता है क्या सर, बीटा दिया पॉइंट एट, हमको आर एम नहीं पता। अब क्या करें, आईसीएआई आरएम कैसे निकाला है सुनो। उसने कहा भाई ये सब मिलाकर मार्केट बना, ये सब मिलाकर मार्केट बना। तो मार्केट में आपने X Y Z PSU bond इन सब में पैसा लगाया ना, तो ये सब मिलाकर मार्केट हुआ। कुछ भी बात कर रहे लेकिन रटना, इसको रटने वाला क्वेश्चन। तो बोले आज हमने पैसा लगाया है ये और एक साल बाद हो जाएगा ये, तो कितना एक्स्ट्रा, सबको जोड़ लीजिए, सबको जोड़ लेंगे। आठ हजार दो सौ प्लस दस हजार पाँच सौ प्लस बाईस हजार प्लस बत्तीस हजार तीन सौ, सबको ऐड कर लेते हैं, प्लस दस हजार पाँच सौ प्लस बाईस हजार प्लस बत्तीस हजार तीन सौ, सबको जोड़ने से यहाँ आ गया सेवेंटी थ्री थाउजेंड। और बोले कितना लगाया था, तो बोले आठ हजार प्लस दस हजार प्लस सोलह हजार प्लस चौंतीस हजार, सर लगाया था सिक्सटी एट थाउजेंड। तो बोले देखो change in price P one minus P zero, seventy three thousand minus sixty eight thousand, तो हमें पांच हजार का फायदा हुआ। और ये भी तो मिला आठ सौ इंटू थ्री प्लस तीन हजार चार सौ, हमें और मिला पांच हजार आठ सौ। तो टोटल हमारी ये कमाई हुई P one minus P zero plus income divided by कितना लगाया था, तो आंसर आ गया fifteen point eight eight percent. और इसको उसने लिखा आर एम। ये क्वेश्चन आया हुआ है इसलिए मैं आपसे बोल रहा हूं कि अच्छे से करना, ठीक है। और एक बार आर एम निकला तो फिर हर एक स्टॉक का क्या निकल जाएगा, हर एक स्टॉक का एक्सपेक्टेड रिटर्न निकल जाएगा, ठीक है। और उसके बाद क्या करना है, एवरेज रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो निकालना, तो एवरेज रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो निकल रहा है सिक्सटीन पॉइंट फोर फाइव परसेंट, ठीक है। कुछ बच्चे बोलते हैं कि सर वेटेड एवरेज करना चाहिए, करना चाहिए, वेटेड एवरेज भी कर सकते थे। एवरेज रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो मतलब weighted average return of portfolio करना चाहिए था ना सर, उसमें उसमें वैसे तो सिंपल एवरेज शब्द लिखा हुआ है तो बात ही खत्म, लेकिन अगर सिर्फ एवरेज लिखा रहता तो, तो वेटेड एवरेज भी कर सकते थे, पर इंस्टीट्यूट ने सिंपल एवरेज में काम कर रखा, तो हम क्यों जबरदस्ती मेहनत कर रहे हैं, हम भी सिंपल एवरेज में काम कर रहे हैं। ठीक इसी तरह से क्वेश्चन नंबर नाइनटीन देखें, yes, your client is holding the following security, gold, silver, bronze, government of India ये दिया है, डिविडेंड दिया, मार्केट प्राइस दिया, बीटा दिया। इस बार एवरेज रिटर्न किसका दिया है, पोर्टफोलियो का दिया है, पोर्टफोलियो का एवरेज रिटर्न दिया है।
Calculate expected rate of return in each using the CAPM. पिछले क्वेश्चन में और इस क्वेश्चन में अंतर क्या है? पिछले क्वेश्चन में आरएफ दिया हुआ था, तो सर इस क्वेश्चन में क्या करना है? इस क्वेश्चन में आरएफ निकालना पड़ेगा आपको। कैसे निकालेंगे? हमको पोर्टफोलियो का रिटर्न यूज करना पड़ेगा। कैसे निकालते हैं sir? Expected return of portfolio is equal to R F plus R M minus R F beta of portfolio. क्या बीटा ऑफ पोर्टफोलियो निकल सकता है पोर्टफोलियो का? यस सर, वेटेड एवरेज कर लेंगे या simple average? Sir weighted average करना चाहिए लॉजिकली, सिंपल एवरेज में, सिंपल एवरेज मैं फिर से बोल रहा हूँ ना, simple average, alternative of weighted average कर सकते हैं। ठीक है सर। उसके बाद बीटा ऑफ पोर्टफोलियो निकाल, और एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो हमको मालूम है 15.7। उसके बाद आरएम तो निकाल ही लेंगे, तो फिर आरएफ निकल जाएगा, और एक बार आरएफ निकला तो फिर आरएफ मालूम है, आरएम मालूम है, काम हो जाएगा। यस, तो सबसे पहले ये क्या करने की कोशिश कर रहे हैं सर? ये सबसे पहले आरएम निकालने की कोशिश कर रहे हैं, आरएम। तो आरएम निकाला इन्होंने, कितना आ गया? 16.70%। नहीं, आरएम निकल गया। बीटा का उन्होंने सिंपल एवरेज किया 0.5025 और इसको सीएपीएम में लिख रखा तो क्या आ गया? आरएफ। और एक बार आरएफ मिल गया, आरएम मिल गया, तो फिर उसने सबका निकाल लिया, गोल्ड का, सिल्वर का, यहाँ पूरा है नहीं है पर उन्होंने पूरे का निकाल लिया होगा। ठीक है, हो जाएगा ये क्वेश्चन। यस। तो क्या-क्या पॉइंट हो चुके हैं सर? सीएपीएम पढ़ रहे थे, यस। पहला काम हमने क्या किया, हमने इक्वेशन पढ़ा, R F plus R M minus R F into beta. उसके बाद बीटा कैलकुलेशन पढ़ा, ठीक है। उसके बीटा कैलकुलेशन और कैरेक्टरिस्टिक लाइन पढ़ा, यस। उसके बाद पोर्टफोलियो बीटा कैसे निकाला जाता वो पढ़ा, ठीक है। सर पोर्टफोलियो बीटा कैसे निकाला जाता है, एक सेकेंड बेटा होल्ड कर। आज की क्लास यहीं ओवर करना पड़ेगा, कुछ टेक्निकल इश्यू आया था कल, लेकिन लास्ट पार्ट होगा, ये सेकंड पार्ट है। कल इसमें सीएपीएम में कहाँ पे पहुँच गए थे हम लोग, यहाँ अल्फा कैलकुलेशन। तो कल अल्फा कैलकुलेशन से स्टार्ट करेंगे। हो सकता है कल ढाई घंटे की क्लास हो जाए, आज डेढ़ ही घंटे की क्लास हुई है। अल्फा कैलकुलेशन लेंगे, अल्फा कैलकुलेशन से स्टार्ट करेंगे।
उसके बाद आर्बिट्रेज प्राइसिंग है। इसी अल्फा कैलकुलेशन के अलावा बहुत कुछ है, सिस्टमेटिक रिस्क, अनसिस्टमेटिक रिस्क। कल क्लास लंबी जाएगी एक्चुअली। टारगेट पाँच घंटे का, पाँच घंटे में होगा। पिछली क्लास कर करीब करीब दो घंटे की हुई थी, अभी ये डेढ़ घंटे की होगी, तो दो और डेढ़ साढ़े तीन तो हो गया ना सर। हाँ लगेगा, और एक क्लास लगे, मतलब हो जाएगा, ढाई घंटे तो कम से कम लगेगा भाई। तो कल की क्लास होगी ढाई घंटे की, जिसमें हमारा खत्म हो जाएगा। कम से कम छः घंटे में तो यार पोर्टफोलियो होना ही है, ठीक है। कुछ टेक्निकल इश्यू है इसलिए क्लास में ओवर कर रहा हूँ। Thank you so much. तो इतना क्वेश्चन जो है उसको प्लीज आप बना लीजिएगा, बाकी कल मिलते हैं, कल पक्का मिल रहा है, ठीक। Thank you.